हेलो बच्चों फिर से एक वर आपका आजके स्वीडियो में सुख़ते हैं आज हम कहानी इस तरह से आगे बढ़ने हैं आजके स्वीडियों भी देखेंगे इचले वीडियों में उन्हें विदूर और उनकी ये दो पार्ट पढ़ें थे आजके वीडियों में हम पढ़ेंगे इसका नाम है घीम और इस पार्ट के बारे में आजोन पढ़ेंगे तो आए आपको टेक्स्ट भुक खोल के बढ़ेकिस तरह से कहानी कहानी आगे बढ़ती हैं वह आजकी इस वीडियो के बाना हम जोन जाने लिए आपने आपने बुक खोल के बैटना है ताकि आपको ये बात ऊंसामी से समझ में आए, कि किस तरह से कुला बढ़ रहे हैं तो तो ही आपको खोल के हैud सुनिए और इस वीडियो को आप जरूर अंतर देखिए तो आपको आसानी समय है चुछ शुरू करते हो पांचों पाड़ों तथा धृत्राश्टु के सब उत्रों जो कवरों कर लाते थे हस्तिनापूर में साथ साथ रहने लगी खेल पूत हसी मजाग सब में साथ ही रहते थे शरीपल में पांचों का उत्र भीम सबसे बढ़कर था खेलों में वह दुर्योधन और उसके भाईयों को घूप तंग किया करता यद्यपी भीम मन में किसी से वयद नहीं रखता था और बच्पन के जोश के कारण ही ऐसा करता थ फिर भी भी दुर्योधन तथा उसके भाईयों के मन में भीम के प्रति द्वेशभाव बढ़ने लगे इधर सभी आलकों बालका उचित समय आने पर क्रपाचाये से अस्त्र बित्या आई T, के साथ साथ अंङी बित्याय सीखने में भी पाणों को और खीज्टेने लगी दुरियोधन इनपाणों को हर प्रकार से नीचह दिखाने का प्रिय तपता हूं इन सब इनी नहीं परती थी में डुगो कर मार डाल जाए और उसके मर्में पर युधिष्टित अर्जुन आदी को कैद करके बंदी बना लिया गया तो दुर्योदम ने सुचा कि ऐसा करने से सारे राज्ये पर उसका अधिकार हुजाएगा एक दिन दुर्योदम ने धूंधाम से जल्क लड़ा का प्रबंद किया और पांच और पाड़ों को उसके लिए न्योताब दिया बड़ी देर तक खेलने और तैरने के बाद सब ने भुजन किया और अपने अपने डेरों में जाकर सोगे दुर्योधन ने चल से धोके से भीम के भोजन में वीश्ट मिला दिया जहर मिला दिया सब लोग खूब खेले तैरे सो ठक ठका कर सो गए भीम को वीश्ट के कारण गहना नशा हो गया बहर डेरे पर भी न पहुंचा और नशे में चूर होकर गंगा की नारे रेट में ही गि लताओं से उसके हाथ पर बांद कर उसे गंगा में बहा लिया लताओं से चक्राद भूआ भीम का शरीर गंगा की धारा में घृता हुआ दूर निकल गया इधर धुर्योधन मन ही मन यह सुंच कर खुश्च को रहा था कि भीम का तो काम ही तमाम हो गया जब दिश्चिर आदी जावे और भीम को नवाया तो चारों भाईयों ने मिलकर सारा जंगर तथा दंगरा का उसके डाला जल जहां जल किड़ा की थी छान डाला पर भीम का पही पता न चला अंद में निराशों कर दुखी रगर से वे अपने महल को लोटाए इतने में ही क्या देखते हैं कि धीम जुमता जानता चला रहा पाणो और कुंती की आनत का किकाना न रहा युदिश्चिर कुंती आदी ने धीम को गले से लगा लिया पर यह सब हाल देखते हैं कुंती को बड़ी चिंता हुई उसने विदूर को गुला भीजा और अकेले में उसने बोली उनसे बोली दुष्ट दुर्योधन दरूर कोई ने कोई चार्चर रहा है राज्य के लोग में लालच में वो अभीम को मार डाला चाता है मुझे इसकी चिंता हो रही है राजनीती पुशल विदूर कुंती को समझा देवे बोले तुमारा कहना सही है पर अच्छा ही इसी में है कि इस बात को अपने तक ही रखो प्रकट रूप से दुरे धुन की निंदा कदाबी न करना नहीं तो इससे उसका द्रेश और बढ़ेगा इस घटना से भीम बहुत उत्तेजित हो गया उसे समझाते हुए लिदुश्कीर ने कहा भाई भीम अभी समय नहीं है तुम्हें अपने आपको संभाला होगा इस समय तो हम पांच और भाईयों को यही करना है कि कि किसी प्रकाद एक दूसरे के रक्षा करते लिए बच्चे रहें भीम के पार वापस आ जाने पर दुर्योधन को बड़ा आश्यर हुआ उसका रध है और जल्ले लगा तो इस तरह से इस पार्ट में भीम इस पार्ट में कहानी हुई है तो आगे किस तरह से कहानी पढ़ एक है वह हम आगले पार्ट में दिखेंगे इसका नाम है कर्व तो यह पार्ट में क्या होता है इसमें कहानी आगे इस तरह से बड़ी है पांग पाडोंने पहले क्रपाचारे से और बाद में दुड़ाचारे से अस्त्रव शश्च्र की शिश्या पाई उनको जब विद्य काफी निपनता प्राक्त हो गई तो एक भारी समारों किया गया जिसमें सबने अपने कोशक का प्रदर्शन किया सारे दगरवासी इस समारों को देखने आये थे तरह तरह के खेल हुए और हरे एक राज़कोमार यही चाहता था कि वहीं सबसे बढ़कर निकले आपस में प्रतिस्वरदा पड़े जोर की थी परन्तु तीर चलाने में पांदु पुत्रव अर्जुन का कोई सारी रथा आर्जुन ने खमुश विद्या में कमा का खेल दिखाया उसकी अध्भुद चतूरता को देखकर सभी दर्शक और आज़ुश की सभी उपस्तित लोग दंग रहे यहां देखकर दुर्योधन का मन इर्शा से जलने लगा चलन हुने लगिन से अभी खेल हो ही रहा था कि इत अधिरत द्वारा कोशित पुंती पुत्र कर नहीं था लेकिन उसके पुंती पुत्र होने की पार किसी को मालूम न थी रंग भूनी में आते ही उसने अर्जुन को डलका रा अर्जुन जो भी करतव तुमने यहां दिखाये हैं उनसे बढ़कर कोशल मैं दिखा सकता हूं क्या तुम इसके लिए तयार हो इस चुनोती को सुनकर दर्शक मंदली में बड़ी खलबली मज़ गई पर इर्शा की उसने तपावाई से कर्ण का स्वावत किया और सच्छाती से लगा कर बोला कहो कर्ण कैसे आएं बताओ हम तुम्हारे क्या कर सकते हैं कर्ण बोला राजन मैं अर्जुन से ध्वन्व युद्ध और आपसे विद्वत्रता करना चाहता हूं कर्ण की चुनोती को सुनकर आर् बिना बुलाया आते हैं और जो बिना किसी के पूछे बोलने लगते हैं वे निंदा की योग के होते हैं यह सुनकर कर्ण ने कहा अर्जुन यह उत्सो केवल तुम्हारे लिए ही नहीं मनाया जा रहा है सभी प्रजाजन इसमें भाग लेने का अधिकार रखते हैं वे चलो तीरों से बात कर लें जब गर्ण ने अर्जुन को योँच नोती दी तो धर्शकों ने ताहिया बजाई उनके दो दल बन गए एक दल अर्जुन को बढ़ावा देने लगा और दूसरा कर्म को इसी प्रकार वहां इकट्टी स्त्रियों के भी दो दल बन गए कुंती ने कर्म को देखते में पैचाई लिया और भैत अठा दज्जा के मारे मुर्चित ही हो गई उसकी यह हालात देखकर विदूर ने दास्रियों को गुलाकर उसे चेंद कराया इसी बीच क्रपाचारे ने भुटकर करन से कहा अग्यात वीर महाराज पांडू का पुत्र और कुरोंश का वीर अर्जुन तुम्हारे साथ द्वंद्व यूद्ध करने के लिए तया है किन्त तुम पहले अपना परिचत तो दो तुम कौन हो किसके कुत्र हो किस राजपूल को तुम भी भूशित करते हो दोंगो यूद्ध बराबर वालों में ही होता है कूल का परिचे पाएं बगेर राच्पुमान कर भी दोंग करने को तयार नहीं होते हैं पाचारे की यहां बार सुनकर कर्ण का सीर चुप गया कर्ण को इस तरह देखकर दोर्योधन उट खड़ा हुआ और बोला अगर बरापरी की बात है तो मैं आज ही कर्ण को अंगदेश का राजा बनाता हूँ यह खड़कर दोर्योधन ने तुरंत पितामः भिश्म एवाँ पिता धृतराष्ट्र से अनुमत ही लेकर वही रंगभूम्री में ही राज्य विशेव की सामगोई वनवाई और कर्ण का राज्य विशेव करकियों से अंगदेश का राजा घोशित कर दिया इतने में भूड़ा साती अधिरत जिसने कर्ण को पाला था लाटी देखता हुआ और भै के मारे काथता हुआ सभ़ा में प्रविश्ट हुआ कर्ण जो अधुनमी अंगदेश का नरेश बना दिया गया था उसको देखते ही धुनुश नीचे रखकर उट खड़ा हुआ नीव खू कहां कहां आकर हस पड़ा और बोला साथी के बेटे धनुश छोड़कर हाथ में चावग लो चावग वही तुन्हें शुरुआ देगा तुम भला कब से आजुन के साथ वंद्व यूद्व करने के योग्य हो गए यह सब देखकर सभा में खलपली मजगी इस समय सूरज भी दूब रहा था इसी कारण सभा विसर्चित हो गई मशालों और दीपकों की रोशनी में दर्शक प्रंद अपनी अपनी पसंद के अंसार अर्जुन कर्म और दुरेधुन की जैजेकार बोलते जाते थे इस घटना के बार बहुत समय बार एक बार इंद्र बुड़े रहमन के वेश में अंग नरेश कर्म के पास आये और उसके जल्मचात कवच और कुंडलों की धिशा मागी इंद्र को डर था कि भावी युक्त में कर्म की शक्ति से अबजुद पर विपत्ति आ सकती है इस कार करण की ताकत कम करने की इंच्छा से ही उन्होंने उस से यrodशा माङी थी कर्ण को सूर्य दियों ने पहले ही सचेत कर दिया था कि उसे धोका देने के लिए इंदर ऐसी चाल चलने वाले हैं पलंतु कर्ण इतना दानी था कि किसी के कुछ मानने पर बहुम मना कर ही नहीं सकता था इस कारण यह जानते हुए भी कि विकारी के वेश में इंदर भूका कर रहे हैं कर्ण ने अपने जन्मजाद कवच और तुम्डल लिकाल कर भिक्षा में दे दिये इस अधुद दानवीता को देखकर इंदर चकीत रह गए कर्ण की प्रशंसा करते हुए बोले कर्ण तुमसे मैं बहुत प्रसंद हूँ तुम जो भी वर्दान चाहो मांगो कर्ण ने दिवाज से कहा आप प्रसंद है तो शत्रूं का सम्हार करने वाला अपना शक्ती नामक शत्र हुशे प्रदान करें बड़ी प्रसंदता के साथ अपना वह शत्र करन को देते हुए दिवाज ने कहा युद्ध भेतों किसी को लक्ष करके इसका प्रयोग करोगे वह अवश्य मारा जाएगा परना तो एक दिन बार एक दिन ही बार तुम इसका प्रयोग कर सबोगे तुमारे शत्रों को मालने के बाद यह मेरे पास वापस आ जाएगा इतना पहतर इंद्र चले गए एक बार करना को परशुराम जी से ब्रहमस्त्र सीखने की इच्छा हुई इसलिए ब्रहमन के वेश में परशुराम जी के पास गया और प्राथना की कि उसे शिश्य स्विक जांड पर सील लगकर सोर है थे इतने में काला भौना कर्ण की जांड के निचे गुज़गया और काटने लगा कीडे के काटने से कर्ण को बहुत पिड़ा हुई और जांड से लहु की भारा प्याने लगी पर कर्ण ने इस भै से कई गुर्दयों की नीन नवी जाए तो उसकी नीन खुली उन्होंने देखा कि कर्ण की जान से खुन भरा है यह देखकर परशुराम को ले पेटा सच वतावा तुम कौन हो जब कर्ण असली बात न च्छिपा सका उसने स्रिकार कर लिया कि यह ब्रहमन नहीं बल्कि सूप उत्र है यह जानकर परशुराम को देते गए कहा चूंकि तुमने आपने गुरू को ही धुका दिया है इसलिए जो वित्यात तुमने मुझसे सीखी है बहुत अंत समय में तुम्हारे किसी काम ना आएगी आयन वक्त पर तुम उससे भूल जाओगे और रंक्षेत्र में तुमारे रंक्रत का पहिया प्रत्व क्रुक्षेत्र के मैदान में अर्जून से युद्ध करते समय कर्ण को बहुँ याद न रही दुर्योधन के घनिष्ट मित्रत कर्ण ने अंत समय तक कवरों का साथ न छोड़ा कुरुक्षेत्र की युद्ध में भीष्मत था अचारे द्रोन के आहत को आहत हो जाने की बार दुर्योधन ने कर्णों को ही कवरों सेना का सेनापती बनाया था कर्ण ने दो दिन तक अध्वुद्ध मुशर्टा के साथ युद्ध का संचारन किया आखिर जब शापवश उसके रद्ध का पनिया जमीन में धस गया और वह भनुष्य बाद रखकर जमीन में धसा हुआ अधिकानले का प्रत्न करने लगा तभी अरजुन ने उस महारतिक पर प्रहार किया माता कुंती ने जब यह सुना तो उसे दुख का पात न रहा तो इस तरह की खटना हुई जो हमने दो आट के माद्धिया से देखा एक कर्म और दूसरा जो भी यह तो महान व्युद्ध मह महाबारत में है महाबारत के जो इस तरह सुरह है यस तरह की आप यहाद तक इस पार्ट में अज में आज के विदिए के बारे में अगला जो वीडियो हम बनाएंगे तो कहनी आगे किस तरह से बढ़ती है दोड़ाचार इस पार्ट में क्या दिया गाए है वह हम अगले वीडियो देखेंगे आज हम यहीं रुखते हैं अगले वीडियो के मात्यम से हम जल मिलेंगे आज जितना हमने पढ़ा है जो दो पार्ट है यह दो पार्ट भीम और करन इससे आप धान से इक बार फिर से पढ़िए पढ़ने के बाद इसके पर जो भी प्रशन आपको दिये जाए है वह प्रशन पूरे करके मेरे मिलाड़ी आपको भीजना है ठीक है लेकिन ध्यान से वीडियो को आप देखेंगे किस तर से मैंने पढ़ा है उसी तर से आपको घर पे पढ़ने का प्रयास करना है और ही आपको अच्छे से समय है ओके तब तक के लिए थन्यवाद